कंजंग्शन कहते किसको है सबसे पहले यह देखिए आप कंजंग्शन इस जोइनिंग वर्ड्स इस जोइन्ट तो और मोर वर्ड्स फ्रेज क्लॉज़स और सेंटेंस तो कंजंग्शन क्या है कंजंग्शन एक ऐशा शब्द है जो दो शब्द दो फ्रेज दो क्लॉज यह दो सेंटेंस इनको आपस में जोगता है कंजंग्शन के कितने पार्ट होते हैं तो हमने क्या लिखेंगे प्राइमरली तो हमने की की वस्तृता believed यह दो हूंने की वस्तृता शोजनक्शन वाश्का साड श्की upper uta अ श्की दॅ झाली है कंजंग्शन तीन तरखे होते हैं पहला जो होता है कि कोडिनेट कंजंग्शन इसका काम होता है इट जोइन्स टू और मोर इंडिपेंडेंट वर्ड फ्रेज चलॉज और सेंटेंस ऑफ इकल इंपॉर्टेंस इट जोइन्स टू और मोर इंडिपेंडेंट वर्ड फ्रेज चलॉज और सेंटेंस इसका एक्जाम्पल हुआ आपका क्रिष्णा और सुधामा वर गॉइड फ्रेज्ण शुदामा बहुत्य दूस्त wszे क्रिष्णे एक अलग शब्द है शुदामा एक अलग शब्द है इसको जोड़ा हमने एंड से तो एंड आपका हो गया कॉडिनेटिंग कंजंशन कि दूसरा होता है कि सबॉर्डिनेटिंग कंजंशन कि यह क्या करता है कि एट जॉइन्स टो और जॉछ वर्ण यह वर्ण बॉस नह एंड उक संटेंस अफ व्यक वीन एंड दिपन दॉन आफ विट इसका एक्जाम्पल देखिए लेट दाट शी वाज नॉट फिलिंग वेल रीमा नाउन है शी वाज तो यहाँ पर दैट जो है रीमा शेट रीमा ने कहा क्या कहा यह आपका हो गया इसका तीसरा जो होता है उसको बोलते हैं कंजंग्शन यूज़ इन पेर्स इस कंजंग्शन ऑल्वेज एक्सिंट पेर इस कंजंग्शन अल्वेज एक्सिंट इन पेर्स जैसे की एक्जाम्पल देखिए अल्वेज इस रिच येट अल्वेज इस वेज़िए माईजर ली अब आल्दो ये एक कंजंशन वर्ड है और इसके साथ दूसरा जो आया येट जाने कि जहां पर आल्दो हम यूज करेंगे वहां पर येट करेंगे ये दोनों शब्द एक पेर के साथ आता है जिसको हम सेंटेंस में यूज करते हैं और उसका मत्लम निकलता है अब लास्ट माजिक लाइन ये यार रखियेगा certain word can be used both as a conjunction and preposition कुछ शब्द ऐसे हैं जिनको आप conjunction में भी यूज कर सकते हो और वह प्रिपोजिशन भी होते हैं ऐसे जो वर्ड है वह है एक्जाम्पल के तौर पर तिल कि सिंस कि एक्सेक्टरा ठीक यह था आपका कंजनेशन का क्लास थांक्यू पॉट बेस क्लास